Naga Chaitanya ने हाल ही में उन अफवाहों को संबोधित किया जिसमें कहा गया था कि वह अपनी पूर्व पार्टनर samantha Ruth Prabhu की नई फिल्म Kushi का trailer बजाते हुए थिएटर से बाहर चले गए थे। इन अफवाहों ने जोर पकड़ लिया था, जिसमें आरोप लगाया गया था कि Chaitanya Samantha के साथ अपने पिछले रिश्ते के कारण trailer से नाराज थे। हालांकि उन्होंने इन दावों का जोरदार खंडन किया और उन्हें पूरी तरह से बकवास करार दिया। उन्होंने Times Now से बातचीत में स्थिति स्पष्ट कराते हुए कहा कि रिपोर्टें निराधार हैं और उन्होंने कुछ Telugu websites से अपने लेखों को सही कराने का आग्रह किया। Chaitanya का खानदान इस तथ्य पर प्रकाश डालता है कि कथित वाको घटना कभी हुई ही नहीं थी। उन्होंने Samantha के प्रति अपने सम्मान और अनेक साथ बिताए गए दौर पर जोर दिया, जिससे संकेत मिलता है कि तलाक के बाद से दोनों अपने जीवन में आगे बढ़ गए हैं। Chaitanya ने Samantha के प्रयासों की प्रशंसा की और उनकी खुशी की कामना की। जोड़े के तलाक को एक साल पहले औपचारिक रूप दिया गया था और Chaitanya ने एक दूसरे के प्रति अनेक सम्मान को रेखांकित किया। उन्होंने पहले के एक साक्षात्कार में उल्लेख किया था कि अनेक बयानों ने अनेक रिश्ते की स्थिति को स्पष्ट कर दिया था और इसके अलावा आगे की चर्चा केवल कोलम भरने का एक प्रयास था। उन्होंने अपने पिछले रिश्ते को लेकर चल रही अटकलन से थके होने की बात भी कही। Samantha Ruth Prabhu और Naga Chaitanya ने अपने अलगाव के बारे में महीनों की अफवाहों के बाद 2021 में अपनी शादी समाप्त कर दी। मीडिया में लगातार चल रही अटकलन के बाद अनेक अलग होने की आधिकारिक घोषणा हुई। एंड में Naga Chaitanya ने उन दावों में सच्ची की अनुपस्थिति पर जोर देते हुए Samantha की फिल्म का trailer चलाकर थिएटर से बाहर निकलने की अफवाहों का दृढ़ता से खंडन किया है। उन्होंने अपने संबंधों को लेकर चल रही अटकलन को संबोधित कराते हुए Samantha और अनेक साझा अतीत के प्रति अपना सम्मान दोहराया। अनका तलाक, जो एक साल से अधिक समय पहले हुआ, ने अनकी वैवाहिक यात्रा का एंड कर दिया और दोनों व्यक्ति तब से अपने अपने जीवन में आगे बढ़ गए हैं।